Hello student, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास फर्स्ट की हिंदी की पाठ्यपुस्तक रेशम का Lesson 4, जिसमें हम पढ़ेंगे छोटे उ की मात्रा और बड़े उ की मात्रा। तो पहले हम पढ़ते हैं छोटे उ की मात्रा। देखिए, पढ़िए और समझिए। देखिए क्या लिखा हुआ है, ब ग उ ल आ, क्या बना? बगुला। ये एक पिक्चर दी गई है बगुला, बगुले की। आगे दिया है स आ ध उ साधु। आगे दिया है स आ ब उ न साबुन। नेक्स्ट दिया है ल उ ट ई य आ लुटिया। बोलकर पढ़िए। स उ न सुन, ब उ न बुन, क उ ल कुल, त उ में तुम, प उ त्र पुत्र, प श उ पशु, ग उड़ गुड़, व ई ध व ई ध उर विधुर, मैं ध उर मधुर, स आ ब उ न साबुन, ठ उ मैं क्या ठुमका, झ उ मैं क्या झुमका, ब उ ढ ई आ बुढ़िया, प उ ल ई आ पुलिया, ग उ ड़ ई आ गुड़िया। एक बार फिर से पढ़ते हैं। स उ न सुन, गुण, कुल, तुम, पुत्र, पशु, गुड़, विधुर, मधुर, साबुन, ठुमका, झुमका, बुढ़िया, पुलिया, गुड़िया। आप इसको एक बार फिर से पढ़िएगा। अब हम पढ़ते हैं, पढ़कर लिखिए। पढ़कर लिखना है, ये किस तरीके से लिखना है। रघु पुलिया पर जा, मुकुल मुरली गुनगुनाता रहे, जुलाहिर गुड़िया गिनकर गई, फुसफुसाकर बात मत कर, टुन्ना चुटकुला सुना, गुड़िया मुलायम थी। अब हम पढ़ेंगे बड़े उ की मात्रा। देखिए, पढ़िए और समझिए। ये थे उ की मात्रा के, छोटे उ की मात्रा हमने पढ़ी। आप इसको एक बार फिर से पढ़िएगा स्टार्टिंग से। अब हम पढ़ेंगे बड़े उ की मात्रा। देखिए, पढ़िए और समझिए। क्या दिया हुआ है, ये एक पिक्चर दी गई है तराजू की। किस तरीके से लिखा हुआ है तराजू? त र आ ज उ, तराजू। तो ये एक पिक्चर दी गई है तराजू की। ये पिक्चर दी गई है फूल की। फूल किस प्रकार लिखा गया है? फ उ ल, फूल। और ये है भालू, भ आ ल उ, भालू। ये क्या है? सूरज, स उ र ज, सूरज। आप इनको भी बोलकर पढ़ना है जैसे हमने छोटे उ की मात्रा को पढ़ा था। Let's start. के ऊज कूज, के ऊट कूट, फूल फूल, मऊल मूल, श उ ल शूल, च आ क उ चाकू, ए आ ल उ आलू, भ आ ल उ भालू, क आ ल उ कालू, र आ म उ रामू, स उ र ज सूरज, ब ब ल उ बबलू, प त ल उ पतलू, भ न क उ भनकू, न उ त न नूतन, ख र ब उ ज खरबूजा, त र ब उ ज तरबूज, प त ल उ न पतलून, श ह त उ त शहतूत, छ उ ट न आ छूटना, क ब उ त र कबूतर, क उ ट न आ कूटना, ख उ ब स उ र त खूबसूरत, छ ब उ त र आ चबूतरा, प आ ल त उ पालतू। एक बार हम इनको फिर से पढ़ते हैं। कूस, कूट, फूल, मूल, शूल, चाकू, आलू, भालू, काजू, कालू, रामू, सूरज, बबलू, पतलू, भनकू, नूतन, खरबूजा, तरबूज, पतलून, शहतूत, छूटना, कबूतर, कूटना, खूबसूरत, चबूतरा और पालतू। अब इनको हमें बोलकर पढ़ना है। देखिए क्या लिखा हुआ है। लालू कूद मत, झूला झूल कर घर जा, मजदूर तरबूज लाया, शालू पूजा कर, धूल मत उड़ा, तराजू टूट गया, सुबह घूमना चाहिए, भालू वाला आया, तोता अमरूद खा गया। ये दिए इसमें एक्सरसाइज, ये आपको करनी है। सुधा, मुरली, झुमका, अंगूर, इन सबको अलग करके आपको लिखना है एक्सपेंडेड फॉर्म में। अब हम जानते हैं इनके बीच में क्या अंतर होता है, छोटे उ की मात्रा और बड़े उ की मात्रा में क्या डिफरेंस होता है। ये मैंने कुछ शब्द बनाए हैं डिफरेंस को क्लियर करने के लिए। देखिए क्या लिखा हुआ है, ध ऊन धुन, ठीक है, लेकिन बड़ी उ की मात्रा यहाँ पर लगी है, छोटी उ की मात्रा इधर, बड़े उ की मात्रा के सारे शब्द दिए गए हैं। तो यहाँ पर ये बना ध ऊन धुन, और अगर हम बड़ी उ की मात्रा लगाकर पढ़ेंगे तो क्या बनता है, ध ऊल धूल, धुन धूल, धुनना मतलब धुनना होता है ना, धुन नहीं धुन, किसी म्यूजिक की धुन होती है तो धुन होता है, धूल मतलब आंधी तूफान में जो धूल उड़ती है तो धुन और धूल, कितना डिफरेंस है दोनों में। ऐसे दिया है सुर, स उर सुर, यहाँ पर दिया है श उर शूर, द उर दूर, सुर शूर, सुर शूर, शूरवीर होते हैं, शूर सुर और शूर दोनों में कितना डिफरेंस है। ये यहाँ पर जो साउंड है वो बहुत छोटी सी आ रही है, लेकिन यहाँ पर ऊ की जो साउंड है वो बहुत लॉन्ग साउंड आ रही है।
वह ऐसे ही दिया है कुल, क्या उल है कुल, कुल मतलब टोटल भी हम इसको बोल देते हैं इंग्लिश में कुल। यहाँ पर दिया है क्या उल है कूल, कूल ठंडा ठंडा कूल कूल। तो ये है कुल, ये कूल, कुल, कूल और फूल। ठीक है, तो यहाँ पर जो साउंड है वो बहुत छोटी साउंड है और यहाँ पर साउंड बहुत बड़ी साउंड है। ऐसे ही दिया है मधुर, मैं ध ऊर है मधुर, यहाँ दिया है ख ज ऊर है खजूर, मधुर खजूर। यहाँ दिया है धुन्ना, ध उ न न आ धुन्ना, ये दिया है घ उ मैं न आ घूमना, धुन्ना और घूमना। तो साउंड का डिफरेंस है, जो छोटे उ की मात्रा होती है उसकी जो साउंड होती है वो बहुत छोटी होती है, शॉर्ट साउंड होती है, लेकिन जो बड़े उ की मात्रा होती है उसमें साउंड लॉन्ग होती है। यहाँ पर दिया है फुलवारी, फ उ ल व आ रही फुलवारी। यहाँ दिया है फूलदान, फ उ ल द आन फूलदान। यहाँ पर जो फुल है इसमें छोटे उ की मात्रा लगाई हुई है, यहाँ पर जो फ फ है उस पर बड़े उ की मात्रा लगाई हुई है। तो हम इसको आधा ही पढ़ते हैं, वारी को हटा देते हैं, यहाँ से दान को हटा देते हैं। तो ये लिखा है फुल, फुल मतलब फुल टाइम भी बोल देते हैं हम, फुल कंप्लीट, फुल। यह है फूल मतलब फ्लावर, ये दिया है फुल, ये दिया है फूल फ्लावर, फुल और फूल। तो दोनों में डिफरेंस है। जो छोटे उ की मात्रा होती है उसमें जो साउंड होती है वो शॉर्ट साउंड होती है, जो बड़े उ की मात्रा होती है उसमें जो साउंड होती है वो लॉन्ग साउंड होती है। तो हमने समझा इन जो छोटे उ की मात्रा और बड़े उ की मात्रा का डिफरेंस भी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.